इस वीडियो में हम देखने वाले हैं canvas pads और ये canvas pads यूज आते हैं acrylic painting और oil painting के लिए तो अगर आप acrylic painting और oil painting करना पसंद करते हैं तो definitely आपके लिए ये वीडियो बहुत ही helpful होने वाला है यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ दो canvas pads जो बहुत exclusive size है A1 और A2 size अगर आप buy करना चाहते हैं तो आपको जहां से मैंने buy किया है उन dealer का number मैं नीचे description box में डाल दूँगी तो आप उनसे directly buy कर सकते हैं canvas pads के बारे में सबसे पहली जानकारी मैं आपको दूँगी कि canvas pads होते क्या है canvas pads जो है canvas sheets होती हैं जो cloth की बनी होती हैं 100% cotton होती है और उनको bind किया वह होता है एक drawing book के form के अंदर वो होते हैं canvas pads तो यहां पर जो मैं canvas pads यूज़ करती हूँ वो आपको दिखाने वाली हूँ sit free होते हैं यह canvas pads ओके और इस पर आप directly acrylic painting और oil painting कर सकते हैं आपको कोई भी जैसो की requirement नहीं रहती है सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाऊंगी यह camel के canvas pads जो मैं बहुत सालों से use करती हा रही हूँ सबसे चोटे number से शुरुआत करते हैं 8 by 10 इसका सबसे चोटा number है जो बहुत ही comfortable रहता है बहुत ही suitable रहता है इस तरह की चोटी paintings बनाने के लिए तो चोटी-चोटी practices अगर आप करना चाहते हैं या बिलकुल beginner हैं और चोटी paintings आप बनाना पसंद करते हैं तो definitely यह वाला जो size है यह आपके लिए बहुत ही ज़ादा suitable हो सकता है next size जो है यहाँ पर वो है 10 by 12 का size A4 size हर दम जबी भी हमको size के selection करना है यह चीज का ध्यान रखना है कि हमारी जो requirement क्या है इस चीज का हमको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है उसके according ही हमको हमारा size मंगवाना चाहिए जो हम painting करते हैं तो A4 size की हम यहाँ पर बात कर रहे थे A4 size मैं उन्हें students को recommend करती हूँ जो as a beginner मेरे साथ join करते हैं classes तो हम शुरुबात करते हैं A4 size से अगर online classes में interested है तो आपको यहाँ पर number दिख जाएगा आप online classes join कर सकते हैं मेरे साथ आपको बहुत ही अच्छी है अगर आप skills को improve करना चाहते हैं क्योंकि यह online class के अंदर ही बनाया है हमने painting तीक है canvas board के उपर कभी भी painting करते हैं और canvas pads पर करते हैं तो बहुत difference होता है canvas boards definitely costly जादा होता है और canvas pads आपको बहुत ही जादा cost effective पढ़ते हैं next size जो है वो है A3 size जो 12 by 16 का size है यह sizes मैं camel के बहुत सालों से यूज कर रही हूँ और मुझे बहुत satisfactory result मिला है आज तक camel से तो मैं बहुत जादा satisfied रहती हूं का camel से यह raw fine art का canvas pad है यह भी मैंने मंगाया था काफी साल पहले और यह 12 by 16 का size है A3 size और sheet अगर हम देखते हैं तो देखे सब की sheets common है आपको buy करने से पहले यह देखना है कि 100% cotton sheet होना चाहिए cloth होना चाहिए यह चीज देखना बहुत ज़रूरी है quantity around सभी pads में common आती है चाहे आप camel लें चाहे पेडलाइट लें चाहे आप रॉय fine art का जो पैड है बोले quantity जो आती है वो 10 sheets की सभी में common आती है तो quantity matter इसलिए रखती है क्योंकि definitely हम price दे रहे हैं तो हमको quantity भी पता होनी चाहिए तो यह fine art के canvas का साइज है जो कैमल के अंदर common है और 250 आरांड का पड़ता है यह हमको बहुत ही जादा एक्दम reasonable ओके next size जो है यहां पर यह वाला size उनहीं के लिए अच्छा है जो सबसे जादा as a beginner join करते हैं तो इसके बाद next size जो है वो है 9 by 12 का और इसके बाद next size है 12 by 16 का तो यह A4 और A3 sizes है और इसके अलावा next size जो है 16 by 20 का यह कुछ exclusive size होते हैं जो बहुत ही कम बहुत ही rare देखने को मिलते हैं हमको ठीके तो मेरे dealer जो है जो मुझे art materials apply करते हैं उनके पास यह sizes आए वे हैं अभी इन दिनों तो मैंने मंगवाए हैं उनसे A2 और A1 size यह बहुत ही exclusive size है तो यह बड़ी paintings करने के लिए बहुत ही suitable रहते हैं आप इनको कहीं भी courier कर सकते हैं आपका courier charge बहुत कम लगेगा painting बनने के बाद और आप इनको frame करा सकते हैं अपने हिसाब से अपने room के हिसाब से पसंद हैं काम करना